नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपने घर के मुख्य द्वार के बारे में। अमूमन मैंने देखा है जहाँ पे भी vastu के लिए मुझे बुलाया जाता है या vastu कंसल्टेशन के लिए मैं जाता हूँ, तो कुछ बहुत छोटी-छोटी चीज़ें जो कि नज़र में आती है और हर घर के अंदर मैं नॉर्मली नोटिस करता हूँ कि जो पाई जाती है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा वीडियो बनाया जाए जो उन छोटी-छोटी चीज़ों को अगर हम सुधार कर लें तो हमारे घर का जो मुख्य द्वार है, जो मेन एंट्रेंस है, उसको हम बहुत खूबसूरत कर सकते हैं और वहाँ से पॉजिटिविटी को अपने घर में संचार कर सकते हैं। तो यही सोच करके आज मैंने वीडियो बनाया, बनाने की सोची। तो मुख्य द्वार की जब हम बात करते हैं तो normally north side, east side या नॉर्थ ईस्ट साइड, यानी कि अपने ईस्ट की तरफ से अगर एंट्रेंस डोर है तो बहुत अच्छा लगेगा, बहुत सकारात्मक ऊर्जा आती है। नॉर्थ की तरफ से अगर डोर खुलता है तो वो भी बहुत पॉजिटिव माना जाता है, धन के आगमन की ये दिशा होती है। और नॉर्थ ईस्ट क्योंकि कॉर्नर है तो पीसफुल के लिए जाना जाता है। मैंने देखा है कि अमूमन लोग वहाँ पे जूते खुलवाते हैं। कई घरों में आपने नोटिस किया होगा कि लोग शूज़ बाहर रखते हैं और अंदर नहीं आते हैं। तो जहाँ पे जूते खोले जाते हैं तो मेन एंट्रेंस पे जहाँ से हम ऊर्जा का संचार चाहते हैं, पॉजिटिविटी चाहते हैं, वहीं पे जूते रखे होते हैं, जो कि कंप्लीटली ना है मेरे हिसाब से कि vastu के हिसाब से मुख्य द्वार के सामने कभी भी किसी भी तरीके से जूते नहीं होते हैं। आप अगर इंटीरियर्स के हिसाब से भी सोचें या खूबसूरती के हिसाब से भी सोचेंगे तो आप देखिए आप घर में घुस रहे हैं और खूब सारी चप्पलों का ढेर पड़ा हुआ है, तो कितना गंदा सा, कितना शैबी सा लगता है। तो वो नहीं होना चाहिए, वो नेगेटिविटी को लाता है। हमारा ये सोच होती है कि हम जूते बाहर खोल रहे हैं तो हमारे घर में गंदगी नहीं जा रही है, लेकिन उसकी जो वेव्स हैं, उसकी जो वाइब्स हैं, वो जाती हैं। तो अगर आपको जूते बाहर रखने ही हैं तो एक ऐसी दिशा ढूंढें या ऐसा कोई कॉर्नर ढूंढें जहाँ फ्रंट में ना हो, या फिर कोई क्लोज कैबिनेट अगर हम रखते हैं तो हमें जूते वहां रखने हैं। दूसरी चीज जो मैंने ऑब्जर्व करी कि लोग सुंदरता बढ़ाने के लिए या छोटी जगह के एंट्रेंस को बढ़ाने के लिए मिरर्स लगा देते हैं, वो भी गलत तरीके से और गलत दिशा में। तो मिरर्स के ऊपर एक अलग vastu है, आप देखिएगा कि कहाँ किस दिशा में लगाएं, किस दीवार पे लगाएं और कहाँ ना लगाएं। तो नॉर्मली ये भूल बहुत इंटीरियर्स के अंदर या जब हम vastu की बात करते हैं, एंट्रेंस की बात करते हैं, तो ये बहुत कॉमन भूल होती है। एक और चीज़ जो मैंने नोटिस करी है वो ये है कि वहाँ पे लोग कूड़ादान रख देते हैं एंट्रेंस पे, क्योंकि नॉर्मली घर का कचरा हम दिन भर का लेकर के हम बाहर डाल देते हैं, जो कि vastu की दृष्टि से बिल्कुल भी सही नहीं है। और एक पुराने ज़माने में अगर आपने देखा होगा या कभी गांव में आप जाते होंगे तो दरवाजे, जो मुख्य दरवाज़ा होता है वो अंदर की तरफ खुलता है, न कि बाहर की तरफ। अब क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल चेंज हो गई तो maindoor जो वुडन डोर होता है वो तो हम नॉर्मली अंदर की तरफ खोलते हैं, लेकिन उसी के आगे हम लोग वायर मैश डोर या कि मच्छरदानी वाला जो दरवाज़ा होता है वो लगा देते हैं। तो दोनों दरवाजे तो एक तरफ खुल नहीं सकते हैं, तो आगे वाला दरवाज़ा जब आगे की तरफ है तो वो vastu की दृष्टि से गलत है, क्योंकि मुख्य दरवाज़ा हमेशा अंदर की तरफ खुलना चाहिए, किसी भी कमरे का दरवाज़ा वो बाहर नहीं खुलना चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ी गलती है, इसको हमें सुधारना चाहिए। मॉडर्न आर्किटेक्चर इंटीरियर डिजाइनिंग में जो हम बहुत कॉमनली करते हैं, इससे हमारी जो ऊर्जा है वो बाहर की तरफ चली जाती है। अंदर की तरफ द्वार जब खुलता है या दरवाज़ा जब खुलता है तो वो ये बताता है कि हम वेलकम कर रहे हैं नई एनर्जीज को, नई पॉजिटिविटी को, नई एनर्जीज, अपनी जो अपॉर्चुनिटीज को है, वो चीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें अगर आप इसको ध्यान में रखते हैं तो हम मुख्य द्वार का जो मेन vastu का जो अवहेलना होती है उसको ठीक करके हम काफ़ी दोषों से बच सकते हैं। तो मेरा सुझाव है कि आप इन पे छोटी-छोटी चीज़ों अपने घर की नोटिस करें और देखें कि क्या वास्तव में ये आपने कर रखा है, और अगर है तो उसको हटा करके कुछ दिन नोटिस करके बताएँ कि क्या है। मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा।